आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि InvIT यानी Infrastructure Investment Trust में निवेश कैसे किया जाता है। अभी पिछले सप्ताह आपने देखा होगा कि National Highway Authority of India यानी NHAI का इंफ्रा इन्वेस्टमेंट बॉन्ड्स मार्केट में आया था और इसे काफी अच्छा रिस्पांस भी मिला था, क्योंकि यह लगभग 8% का इफेक्टिव रिटर्न्स दे रहा है। तो उसके बाद से ही मुझे काफी लोग के कमेंट्स आने लगे कि हम लोग invits में इन्वेस्टमेंट कैसे कर सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि invits में आप लोग कैसे इन्वेस्ट कर सकते हैं। देखिए, invits बिल्कुल REIT के जैसे काम करते हैं। जिस प्रकार REIT केवल रियल स्टेट एसेट्स में निवेश करता है, उसी तरह से invits Infrastructure assets जैसे roadways, highways, power plant, transmission line इत्यादि इत्यादि में निवेश करता है। REIT में इन्वेस्ट करके आप कैपिटल अप्रिसिएशन के साथ में रेगुलर डिविडेंड्स भी पा सकते हैं। आपकी जानकारी के लिए बताता चलूं कि जो भी REITs या invits होते हैं वह स्टॉक एक्सचेंज पर लिस्टेड होते हैं और शेयर मार्केट में आम शेयर्स की तरह से ट्रेड किए जाते हैं। इसलिए अगर आपको invits में इन्वेस्टमेंट करना है तो आपके पास में demat account होना ही चाहिए। तो आइए सबसे पहले जानते हैं कि कुल कितनी लिस्टेड InvIT कंपनियां हैं जो अभी हाल फिलहाल में स्टॉक एक्सचेंज पर लिस्टेड हैं। तो आप यहां पर देख सकते हैं कि 5 ऐसी कंपनियां हैं जो स्टॉक मार्केट पर अभी लिस्टेड हैं, जिनका नाम है powergrid इंफ्रा, जो Powergrid का है। उसके बाद आता है इंडिया ग्रिड ट्रस्ट, उसके बाद National Highways Authority of India का NHAI InvIT, उसके बाद में इंडिया Infrastructure ट्रस्ट का InvIT और उसके बाद आता है IRB InvIT fund. तो कुल मिलाकर के आप देख सकते हैं कि 5 ऐसे invits हैं जो अभी हाल फिलहाल में स्टॉक मार्केट पर लिस्टेड हैं। तो जैसा मैंने आपको पहले ही बताया, कुछ दिनों पहले ही NHAI infra investment bond market में आए थे, जिसे लोगों का काफी अच्छा रिस्पांस मिला था। मगर आपको ये जानना चाहिए कि ये एक प्रकार से NCD यानी नॉन कन्वर्टेबल डिबेंचर्स ही था और NHAI का InvIT मार्केट में काफी पहले से ट्रेड कर रहा है। तो अगर आपको NHAI का InvIT परचेस करना है तो आपको अपने demat account पर जाना पड़ेगा। आप यहाँ पर देख सकते हैं कि ये मेरा ICICI direct का अकाउंट है। आपके पास में किसी भी कंपनी का अकाउंट हो सकता है, उससे आप InvIT को जाकर के बाई कर सकते हैं। तो आपको सिंपली जैसे यहाँ पर हमने प्लेस ऑर्डर पे क्लिक किया, अब आप एक्सचेंज चुनिए, जैसे मैंने यहाँ पर NSE चुना और मुझे बाई करना है। अब सबसे पहले हम लोग एग्जाम्पल लेंगे NHAI InvIT का। तो इसके लिए मैंने टाइप किया नेशनल हाईवे, पहला आ गया नेशनल highways इंफ्रा ट्रस्ट यानी NHAI का InvIT. और जब हम इसको सेलेक्ट करेंगे उसके बाद आप देखेंगे कि NSE पे ये ट्रेड कर रहा है 109.74। तो मान लें कि मुझे 100 क्वांटिटी लेनी है और प्राइस मैंने डाल दिया, अगर मुझे मार्केट प्राइस पे लेना है तो मार्केट प्राइस डाल दिया। उसके बाद हमने प्राइस सेट कर ली, मान लीजिए मुझे 109 रुपए पे चाहिए, या अगर आप चाहें तो इसे मार्केट ऑर्डर ला के मार्केट प्राइस पर भी ले सकते हैं। पर मान लीजिए हमने यहाँ पर 109 रुपए डाल दिया और आपने यहाँ पर बाई पे क्लिक कर दिया। तो आप देख सकते हैं कि ये NSE पे नेशनल highways इंफ्रा ट्रस्ट और बाई एक्शन 100 क्वांटिटी और एस्टिमेटेड डील वैल्यू 10,900 रुपए और ये सब इसकी डिटेल्स आ गई। अगर मैं इसको प्रोसीड करता हूं तो फिर ये ऑर्डर एक्सचेंज को चला जाएगा। चलिए अभी बाकी invits को देखते हैं। जैसे हम लोग powergrid इंफ्रा को चेक करेंगे तो आप यहाँ पर डालिए पावर ग्रिड, देखिए आ गया। एक तो power grid corporation of India normal power grid के स्टॉक है और दूसरा power grid infra investment trust यानी Powergrid का InvIT. अब देखिए आप इसको क्लिक कीजिए, फिर हमने क्वांटिटी यहाँ पे 100 डाली। आप देख सकते हैं कि एनएसई और बीएसई ये दोनों में ट्रेड कर रहा है। इसकी वैल्यू 138 एनएसई पे है और बीएसई पे भी लगभग सेम वैल्यू ही है। अगर आप इसको क्लिक करेंगे तो आप इसकी डिटेल्स भी देख सकते हैं, ट्रेडिंग वॉल्यूम देख सकते हैं, कितना ट्रेडिंग वॉल्यूम चल रहा है, एक लाख बयासी हजार नौ सौ चौसठ इसका ट्रेडिंग वॉल्यूम है और ये सब डिटेल्स आप यहाँ से पता कर सकते हैं। उसके हिसाब से देखते हुए आप अपनी क्वांटिटी सेट करें और प्राइस सेट करें, या तो मार्केट प्राइस सेट करें या फिर लिमिट प्राइस सेट करें। उसके बाद में बाई ऑर्डर डाल दें। इसके बाद में हम लोग एक एग्जांपल और देखते हैं IRB InvIT का। IRB InvIT अगेन आप देख सकते हैं यहाँ पे प्राइस चेंज हो गई, एनएसई और बीएसई ये दोनों में ट्रेड करता है। ये देखिए इसके कोट्स आ गए, बाकी डिटेल्स आ गए, ट्रेडिंग वॉल्यूम आ गया, बिड प्राइस, ऑफर क्वांटिटी, ये सब डिटेल्स आ गए। इसको देख करके आप यहाँ पे क्वांटिटी डालें और अपनी प्राइस डालें या फिर मार्केट ऑर्डर डालें, उसके बाद में बाई पर क्लिक कर दें। तो इस तरह से आप कोई भी InvIT अपने demat account से परचेस कर सकते हैं। अब बात आती है कि ये जो कुछ दिन पहले NHAI के इंफ्रा इन्वेस्टमेंट बॉन्ड्स मार्केट में आए थे उन्हें हम कैसे परचेस करें। तो देखिए कोई भी बॉन्ड्स परचेस करने के लिए आपके पास में demat account होना चाहिए, क्योंकि ये सारे बॉन्ड्स स्टॉक एक्सचेंज पर ट्रेड करते हैं। तो देखिए अगर आपको इसे परचेस करना है तो वापस आप अपने demat account पे जाइए और नेशनल हाईवे, देखिए जैसे ही आप टाइप करेंगे तो आपको यहाँ पे दिखाएगा NHAI N 21, 22, 23, 7.9 national highway infra। तो ये जो तीन तरह के आपको दिखा रहा है वही है NHAI के इंफ्रा बॉन्ड्स। और देखिए आप इसकी वैल्यू तीन सौ एक दशमलव नौ छह और नौ पांच एनएसई बीएसई दोनों पर ट्रेड कर रहा है। देखिए आप इसका वॉल्यूम भी चेक कर सकते हैं 48,165। तो आप इसमें भी क्वांटिटी डालिए जितना चाहिए आपको, प्राइस डालिए या फिर मार्केट ऑर्डर डालिए, उसके बाद में बाई पर क्लिक करिए। तो इस तरह से बड़ी ही आसानी से आप अपने demat account से किसी भी invits को बाई या सेल कर सकते हैं। दोस्तों invits क्या होते हैं और कैसे काम करते हैं इसके ऊपर मैंने काफी डिटेल्ड वीडियो बना रखी है, उसके बारे में आप जान सकते हैं यहाँ से।